नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में बनेंगे 20 लाख अबुआ आवास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने घोषणा की है कि वर्ष 2027 तक 20 लाख लोगों को अबुआ आवास मिल जाएगा। उन्होंने कहा है कि इसके लिए 30 लाख आवेदन आए थे। स्क्रूटनी के बाद 20 लाख सही पाए गए। इन सबको आवास दिया जाएगा। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने उक्त बातें खूंटी के तोरपा स्थित एनएचपीसी ग्राउंड में aabuya aawas yojna के तहत आयोजित स्वीकृति पत्र वितरण समारोह को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने इस मौके पर अबुआ आवास के लाभुकों को स्वीकृति पत्र प्रदान किया। लाभुकों के बीच आवास निर्माण के प्रथम किस्त की राशि भी ऑनलाइन ट्रांसफर किया गया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि झारखंड सरकार अबुआ आवास निर्माण के लिए दो लाख रुपए दे रही है। उन्होंने कहा कि खूंटी और सिमडेगा के लाभुक अब अबुआ आवास निर्माण की दिशा में आगे बढ़े। खूंटी और सिमडेगा में करीब पचहत्तर हजार अबुआ आवास का निर्माण होगा। उन्होंने कहा है कि यह पहला मौका है जब राज्य सरकार अपने दम पर राज्य के लोगों को अबुआ आवास दे रही है। खूंटी के लोगों के लिए aabuya aawas yojna का शुभारंभ हो रहा है। कार्यक्रम को राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने भी संबोधित किया है। कार्यक्रम में सीएम के प्रधान सचिव विनय चौबे समेत अन्य अधिकारी मौजूद थे। झारखंड पुलिस भर्ती की आवेदन प्रक्रिया शुरू। झारखंड पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। जो लोग आवेदन करना चाहते हैं वे आधिकारिक website J S S C dot N I C dot in से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुरू हुए हैं और 21 फरवरी तक आवेदन किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि झारखंड पुलिस में कांस्टेबल के चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पदों पर भर्ती होनी है। आपको बता दें कि किसी कारणवश पहले आवेदन की प्रक्रिया को स्थगित कर दिया गया था, अब आवेदन का लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए दसवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। लंबे समय बाद राज्य में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती निकली है। कांस्टेबल में चयन फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और लिखित परीक्षा के जरिए होगा। इस भर्ती के जरिए राज्य के गृह कारा एवं आपदा प्रबंध विभाग के तहत जिला इकाई के कांस्टेबल पदों पर नियुक्ति होगी। कुल वैकेंसी में रेगुलर के सैंतीस सौ निन्यानवे और बैकलॉग में ग्यारह सौ बीस पद शामिल हैं। सीएम हेमंत ने सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा पर किया माल्यार्पण। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर उन्हें नमन किया। उन्होंने मंगलवार को राजधानी रांची के नेताजी सुभाष चंद्र बोस उद्यान स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री सोरेन ने कहा है कि देश के स्वाधीनता संग्राम में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की निर्णायक भूमिका रही थी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि देश के स्वाधीनता संग्राम में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की निर्णायक भूमिका रही थी। आज़ादी की लड़ाई में उनके योगदान को हम कभी भूल नहीं पाएंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आम जनमानस के गौरव को स्थापित किया है। हमें इस बात का गर्व है कि हम एक ऐसे लोकतांत्रिक देश में रहते हैं जहां अनेक वीरों और वीरांगनाओं ने जन्म लिया है।
चतरा में तीन उग्रवादियों ने पत्थर माइंस में लगी दो पोकलेन जलाया। Jharkhand बिहार की सीमा पर स्थित चतरा जिले के हंटरगंज थाना क्षेत्र की तिलहेत पंचायत के लुट्टा गांव में मां कैलेश्वरी इंटरप्राइजेज पत्थर माइंस में उग्रवादियों ने सोमवार रात जमकर उत्पात मचाया। उग्रवादियों ने माइंस में लगी दो पोकलेन को आग के हवाले कर दिया, साथ ही मुंशी और मजदूरों के साथ मारपीट भी की है। बताया जा रहा है कि टीएसपीसी के हरेंद्र के नेतृत्व वाले दस्ते ने लेवी के लिए इस घटना को अंजाम दिया है। लुट्टा गांव स्थित जिस माइंस में वारदात हुई है वह हजारीबाग जिले के बरकट्टा निवासी राम लखन मेहता का है। सोमवार रात 10 से 15 हथियारबंद उग्रवादी यहां पहुंचे थे। Jharkhand में आज बारिश की संभावना। तेलंगाना और छत्तीसगढ़ में एक सर्कुलेशन बना हुआ है, इसका असर Jharkhand में भी दिख रहा है। इस कारण राज्य के दक्षिणी तथा मध्य भाग में बुधवार को कहीं-कहीं बारिश हो सकती है। बादल छाए रह सकते हैं। गुरुवार से मौसम साफ रहेगा। इसके बाद न्यूनतम तापमान में गिरावट होगी। मौसम विज्ञान केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने कहा है कि राज्य के दक्षिणी हिस्सों में बादल और हल्की बारिश हो सकती है। राजधानी रांची में भी बुधवार को हल्की बारिश हो सकती है। इसके बाद मौसम शुष्क रहेगा। बादल के कारण न्यूनतम तापमान थोड़ा बढ़ जाएगा। बोकारो थर्मल के पास स्कूली बच्चों से भरा ऑटो पलटा, ग्यारह बच्चे घायल। स्कूली बच्चों को लेकर बोकारो थर्मल से कंजकीरो गांव जा रहा ऑटो मंगलवार की दोपहर पलट गया। दुर्घटना में ग्यारह बच्चे व दो अन्य लोग घायल हो गए। घायलों का इलाज बोकारो थर्मल के अस्पताल में कराया गया, जबकि गंभीर रूप से घायल तीन बच्चों को डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर कर दिया है। जानकारी के अनुसार स्कूल की छुट्टी के बाद बच्चे ऑटो से अपने घर कंजकीरो जा रहे थे। सीसीएल गोविंदपुर कॉलोनी के समीप मुख्य सड़क पर एक बाइक सवार को बचाने में ऑटो अनियंत्रित होकर पलट गया। रांची समेत पांच स्टेशनों से चलेगी आस्था स्पेशल ट्रेन। दक्षिण पूर्व रेलवे के पांच स्टेशनों से आस्था स्पेशल ट्रेन चलेगी। इसके लिए मुख्यालय ने सभी डिवीजन को पत्र लिखकर जानकारी दी है। यह ट्रेन अलग अलग तिथि को टाटा, बोकारो, रांची, बालासोर व हावड़ा से चलेगी। ट्रेन में स्लीपर के दो और जनरल के बीस कोच होंगे। ट्रेन संख्या जीरो आठ जीरो एक नौ Tata Darshan Nagar special train Tata से उनतीस जनवरी व दो फरवरी को चलेगी। वहीं ट्रेन टाटा से सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट रवाना होगी व दर्शन नगर अगले दिन सुबह तीन बजकर बीस मिनट पर पहुंचेगी। वहीं दर्शन नगर से इकतीस जनवरी व इक्कीस फरवरी को चलेगी। दर्शन नगर से ट्रेन सुबह आठ बजे रवाना होगी और रात ग्यारह बजे टाटा पहुंचेगी।
लातेहार में बुजुर्ग पर भालुओं का हमला, रिम्स रेफर। झारखंड के लातेहार सदर थाना क्षेत्र के भैंसमारा गांव के रहने वाले 70 साल के भोला भुइयां पर दो भालुओं ने हमला कर दिया, जिसमें वो गंभीर रूप से घायल हो गए। परिजनों ने तुरंत ही भोला भुइयां को नजदीक के अस्पताल ले जाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें रांची के रिम्स रेफर कर दिया गया। इस घटना के बाद वन विभाग के अधिकारी को दी गई है। बताया जा रहा है कि भोला भुइयां जंगल में बकरियां चराने गए थे, जहां दो भालुओं ने उन पर हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। शोर मचाने पर कुछ लोग मौके पर पहुंचे और भालू जंगल की तरफ भाग निकले। बाबा बागेश्वर धाम के कार्यक्रम को लेकर सुनवाई आज। पलामू में बाबा बागेश्वर धाम पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के प्रस्तावित कार्यक्रम को लेकर प्रार्थी की ओर से झारखंड हाईकोर्ट में संशोधित याचिका दायर कर दी गई है। यह मामला हाईकोर्ट के जस्टिस आनंद सेन की अदालत में 24 जनवरी को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। उल्लेखनीय है कि प्रार्थी हनुमंत कथा आयोजन समिति की ओर से संयोजक मेदिनीनगर के पूर्व मेयर अरुण शंकर, सचिव दीनानाथ प्रसाद ने संशोधित याचिका दायर की है। इसमें कहा गया है कि पलामू के उपायुक्त द्वारा आयोजन की अनुमति नहीं दी जा रही। अनुमति के लिए उन्हें विस्तृत प्लान दिया गया था, लेकिन उन्होंने 10 जनवरी को कानून व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने की आशंका जाहिर करते हुए अनुमति नहीं देने से संबंधी आदेश जारी कर दिया। पीएम आवास की लाभुक आशाई सुरीन को दिल्ली गणतंत्र दिवस का आमंत्रण। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उत्कृष्ट आवास बनाने वाली मानगो की आशाई सुरीन को गणतंत्र दिवस 26 जनवरी पर दिल्ली के राजपथ पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में शामिल होने का आमंत्रण मिला है। मानगो संकोसाई रोड नंबर पाँच निवासी आशाई सुरीन को 26 जनवरी को दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए नगर विकास विभाग ने राजधानी एक्सप्रेस का यात्रा टिकट और आधिकारिक निमंत्रण पत्र भेजा है। गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में भाग लेने का भारत सरकार ने निमंत्रण मिलने से आशाई सोरेन के परिवार में उत्साह का माहौल है। इससे पहले आशाई सोरेन के जीवन पर आधारित वीडियोग्राफी को पूरे झारखंड में तीसरा स्थान मिला था। लोकसभा चुनाव के लिए पुलिस मुख्यालय से सभी जिलों को खास निर्देश। लोकसभा चुनाव को लेकर अब झारखंड पुलिस को चुनाव मोड में लाने की तैयारी शुरू हो गई है। ऐसे में पुलिस मुख्यालय ने सभी एसपी को चुनाव संबंधित प्रशिक्षण के लिए अपने जवानों को तैयार करने का आदेश दिया है। प्रशिक्षण संबंधी आदेश, निर्देश व एसओपी की कॉपी भी सभी जिलों को प्रेषित की गई है। डीजीपी ने अपने सभी प्रशिक्षण केंद्रों के प्रभारी, सभी जिलों के एसएसपी, एसपी इकाई प्रमुखों को जारी निर्देश में बताया है कि लोकसभा चुनाव स्वच्छ, निष्पक्ष, भयमुक्त व शांतिपूर्ण वातावरण में कराया जाना है। इसके लिए भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली से बल प्रतिनियुक्ति को लेकर जारी मैनुअल के तहत ही प्रशिक्षण पर जोर दिया जा रहा है।
Jharkhand स्टेट ओलंपियाड परीक्षा 29 तथा 30 जनवरी को Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद द्वारा आयोजित होने वाली Jharkhand स्टेट ओलंपियाड 2023 के दूसरे चरण की परीक्षा 29 तथा 30 जनवरी को होगी। जेसीईआरटी ने परीक्षा का कार्यक्रम जारी करते हुए विस्तृत दिशा निर्देश सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों को भेज दिए हैं। साथ ही इस परीक्षा की निगरानी के लिए 24 पदाधिकारियों की ज़िम्मेदारी अलग अलग जिलों को दी गई है। इस परीक्षा में कुल चौदह विद्यार्थी शामिल होंगे, जो पहले चरण की परीक्षा के आधार पर योग्य घोषित किए गए हैं। सीआरपीएफ अफसरों के खिलाफ प्राथमिकी पर भड़के भाजपा नेता। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने 20 जनवरी को जस्टिस एलपीएन सहदेव चौक पर मुख्यमंत्री के भाषण देने का वीडियो जारी कर प्रशासन से कार्रवाई की मांग की है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि 20 जनवरी के रात सीएम आवास से सटे एलपीएन सहदेव चौक पर धारा एक लगा हुआ था। वहां मुख्यमंत्री अपने अधिकारियों के साथ कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे थे। उन्होंने आगे यह भी कहा है कि ईडी अधिकारियों की सुरक्षा एवं उन्हें भाड़े पर लाए गए तीर धनुष से लैस लोगों से बचाने के लिए आए सीआरपीएफ अफसरों जवानों पर निषेधाज्ञा उल्लंघन का मुकाबला करने वाली रांची पुलिस अगर कानून सम्मत काम करती है तो पहले मुख्यमंत्री और भाड़े के लोगों के साथ ही वहां मौजूद पुलिस और प्रशासनिक अफसरों पर मुकदमा करे। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा पर रांची में 80 बच्चों का जन्म। अयोध्या में सोमवार को श्री राम लला के प्राण प्रतिष्ठा के दिन रिम्स और सदर सहित विभिन्न निजी अस्पतालों में करीब 80 बच्चों ने जन्म लिया है। बच्चों के मुकाबले बच्चिया की संख्या अधिक रही। सबसे अधिक 28 बच्चे सदर अस्पताल में जन्म लिए, वहीं रिम्स में 20 बच्चों ने जन्म लिया है। जानकारी के अनुसार सेंटेविटा में छः, हिल व्यू में चार और मातृ जीवन में चार सहित अन्य अस्पतालों में आम दिनों के मुकाबले अधिक संख्या में बच्चों ने जन्म लिया है। रांची के civil surgeon doctor Prabhat Kumar ने बताया है कि अन्य दिनों के मुकाबले अधिक संख्या में बच्चों ने जन्म लिया। हर दिन सदर अस्पताल में 18 के करीब बच्चों का जन्म होता है। वहीं राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स के रिकॉर्ड के अनुसार हर दिन औसतन 12 से 15 बच्चे ही जन्म लेते हैं। सोरेन परिवार की जगह होटवार जेल में बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने प्रदेश कार्यालय में प्रेस वार्ता कर सोरेन परिवार पर निशाना साधा। मरांडी ने लोकपाल द्वारा शिबू सोरेन परिवार के चल अचल संपत्ति की जाँच के संबंध में दिल्ली उच्च न्यायालय के फैसले का स्वागत करते हुए कहा है कि भ्रष्टाचार लोकतंत्र के लिए खतरा है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि भाजपा का भ्रष्टाचार के खिलाफ संघर्ष जारी रहेगा। जब तक भ्रष्टाचारियों को सजा नहीं मिल जाती, भाजपा चैन से नहीं बैठेगी। एक दिन भ्रष्टाचारियों को होटवार जाना ही पड़ेगा। सोरेन परिवार की जगह होटवार जेल में है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि एक तरफ़ शिबू सोरेन परिवार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भ्रष्टाचार नहीं करने की बात करते हैं, कहते हैं कोई गड़बड़ी नहीं किया, तो फिर जाँच एजेंसियों से क्यों भागते हैं, क्यों जाँच रुकवाने के लिए हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट दौड़ते हैं।
सरकारी कर्मियों को होम लोन 60 लाख तक, कैबिनेट बैठक आज। कैबिनेट की बैठक बुधवार को प्रोजेक्ट भवन में होगी। कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों को स्वीकृति दी जाएगी। सूत्रों के मुताबिक सरकारी कर्मियों के मकान खरीदने के लिए मिलने वाले ऋण की अधिकतम सीमा राशि में बढ़ोतरी कर इसे 60 लाख रुपए करने के प्रस्ताव पर मुहर लगाने की उम्मीद है। यह प्रस्ताव वित्त विभाग का है। अब तक अधिकतम 30 लाख रुपए लोन मिलता है। सरकारी कर्मियों को होम लोन देने को लेकर विकास आयोग की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी थी। कमेटी ने लोन की राशि को बढ़ाकर 60 लाख तक करने की अनुशंसा की थी, जिसे वित्त विभाग ने स्वीकृति दी है। सांसद संजय सेठ को मिलेगा Dada Saheb Phalke gold award. Dada Saheb Phalke icon gold award के लिए सांसद संजय सेठ का चयन किया गया है। 24 जनवरी को नई दिल्ली में सांसद संजय सेठ को यह अवार्ड दिया जाएगा। दादा साहेब फाल्के संस्थान के द्वारा सांसद को बेस्ट आइकॉन एमपी झारखंड के रूप में चुना गया है। सांसद का यह चुनाव क्षेत्र में आम जनता के बीच सक्रियता, लोकसभा में उपस्थिति, सत्र में सवाल जवाब, क्षेत्र में विकास कार्यों को लेकर सक्रियता, सोशल मीडिया पर सक्रियता सहित सामाजिक क्षेत्र में किए जाने वाले किए गए कार्यों को लेकर हुआ है। संस्था ने एक सर्वे के बाद सांसद को इस अवार्ड के लिए नामित किया है। बता दें, पिछले वर्षों में सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में अपनी शत प्रतिशत उपस्थिति दर्ज कराई है। सवालों के मामले में भी सांसद सक्रिय रहे हैं। अर्जुन मुंडा ने फुटबॉल महाकुंभ का किया आगाज। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर खरसावां के गोंदपुर में मंगलवार से 16 टीमों के बीच दो दिवसीय नेताजी कप फुटबॉल महाकुंभ शुरू हुआ है। मां आकर्षणी खेल विकास समिति के तत्वावधान में आयोजित इस प्रतियोगिता का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किया। मौके पर अर्जुन मुंडा ने कहा है कि स्वतंत्रता संग्राम में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के योगदान को सम्मान देते हुए केंद्र की मोदी सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को पराक्रम दिवस घोषित किया है। नेताजी का पराक्रम हम सबको प्रेरणा देता है। उन्होंने कहा है कि जो समाज व देश अपने पूर्वजों को भूल जाता है वह कभी इतिहास नहीं बना सकता। उन्होंने कहा कि संघर्ष करने वाले ही इतिहास लिखते हैं। भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर बैठक। राहुल गांधी के नेतृत्व में चलाए जा रहे भारत जोड़ो न्याय यात्रा को झारखंड में व्यापक रूप से सफल बनाने के लिए कांग्रेस नेताओं की एक महत्वपूर्ण बैठक मंगलवार को कांग्रेस भवन में हुई। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में कार्यक्रम की सफलता के लिए आम कांग्रेस जनों की भागीदारी, आपसी सामंजस्य पर अत्यधिक जोर दिया गया। बैठक में ठाकुर ने कहा है कि देश अराजक दौर से गुजर रहा है और इसी अराजकता को दूर करने के लिए राहुल गांधी ने युवा न्याय, नारी न्याय, किसान न्याय, श्रमिक न्याय और भागीदारी न्याय के लिए भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की है। देश से नफरत की माहौल को मिटाने के लिए इस दौर में राहुल गांधी के संघर्ष में हम सभी को आम जनता को भागीदार बनाते हुए कदम से कदम मिलाकर संघर्ष करना होगा।
कोडरमा में हाथियों ने मचाया उत्पात। कोडरमा के सतडीहा में सोमवार की शाम बरकन गांगो जंगल से बराकर पार कर छह सात की संख्या में आए हाथियों ने कटहारा टांड, करनो, सरनो, जरियाई इलाके में उत्पात मचाया है। हाथियों ने बराकर के किनारे 10 एकड़ में लगी सरसों, गेहूँ व राहर की फसल को खा गए और कुछ को तहस नहस कर दिया। हाथियों ने राजू यादव की एक एकड़ में लगी गेहूँ व सरसों, श्याम सुंदर यादव की गेहूँ, रहर, वहीं सकलदेव पंडित की एक एकड़ में लगी गेहूँ को नष्ट कर दिया है। गोड्डा से मुंबई के लिए खुलेगी ट्रेन, चार ट्रेन की सौगात। गोड्डा सांसद के पहल पर गोड्डा को एक और नई ट्रेन मिली है। इस बार गोड्डा सीधे तौर पर देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से जुड़ जाएगा। कारण कि भागलपुर से खुलने वाली लोकमान्य तिलक गोड्डा एक्सप्रेस ट्रेन संख्या बाईस तीन सौ ग्यारह अब आने वाले दिनों में गोड्डा से खुलेगी। ट्रेन वीकली होगी। ट्रेन को रविवार के सुबह साढ़े पाँच बजे से खोली जाएगी। यह ट्रेन भागलपुर से दिन के आठ बजकर पचपन मिनट मुंबई के लिए रवाना होगी। वहीं ट्रेन सोमवार की शाम पाँच बजकर पचास मिनट में देश की आर्थिक राजधानी मुंबई पहुँच जाएगी। भागलपुर से इस ट्रेन का नियमित रूट पर परिचालन किया जाएगा। युवा मतदाताओं में पुरुषों से अधिक महिलाएँ, लिंगानुपात में वृद्धि। झारखंड में महिला मतदाताओं की संख्या पुरुष के मुकाबले तेजी से बढ़ रही है। चुनाव आयोग की ओर से प्रकाशित मतदाता सूची के अनुसार महिला युवा मतदाताओं ने पुरुषों को पीछे छोड़ दिया है। राज्य में 18 से 22 वर्ष आयु वर्ग में मतदाताओं की कुल संख्या इक्कीस लाख सड़सठ हज़ार दो सौ सत्तर है। इनमें पुरुष मतदाता दस लाख चौंसठ हज़ार दो सौ बयासी व महिला मतदाता ग्यारह लाख दो हज़ार नौ सौ तीन है। इसी तरह अठारह से उन्नीस वर्ष आयु वर्ग के कुल मतदाताओं की संख्या सात लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ अठारह है। इनमें महिला मतदाता चार लाख छब्बीस हज़ार सात सौ सत्रह व पुरुष मतदाता तीन लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ छियासठ है। यह पहली बार है जब उक्त वर्ग में महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों की तुलना में अधिक हो गई। बंधु तिर्की बोले, ऐतिहासिक होगी चार फरवरी की आदिवासी एकता महारैली। भाजपा आरएसएस की आदिवासी विरोधी नीतियां और आदिवासी समुदाय को आपस में लड़ाने के षड्यंत्र के खिलाफ चार फरवरी को मोराबादी मैदान में आदिवासी एकता महारैली की जाएगी। इस महारैली में पूरे राज्य से लाखों की संख्या में आदिवासी समाज के लोग शामिल होंगे। ये बातें कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कही है। वे दीनदयाल नगर स्थित अपने आवास में प्रेस को संबोधित कर रहे थे। श्री तिर्की ने कहा है कि आज आदिवासी समुदाय को धर्म, जाति, समुदाय के नाम पर लड़ाकर राजनीतिक रोटी सेकने का कार्य किया जा रहा है। इसलिए आदिवासियों को अब एकजुट होने की जरूरत है, अन्यथा आने वाले दिनों में वे समाप्त हो जाएँगे। बंधु तिर्की ने कहा है कि इस रैली के माध्यम से आदिवासी समुदाय के संवैधानिक अधिकार को खत्म करने के लिए जो यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की तैयारी है, उस पर चर्चा की जाएगी।
कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न। कर्पूरी ठाकुर भारत रत्न के पूरे हकदार थे, उन्हें भारत रत्न और पहले मिलना चाहिए था। मुझे यह जानकारी मिलने पर बहुत खुशी हुई है। मैं अपने जीवन में जितने नेताओं के साथ काम किया हूं, उनमें कर्पूरी ठाकुर शीर्ष दो तीन नेताओं में शामिल हैं। उपरोक्त बातें पूर्व वित्त मंत्री और कर्पूरी ठाकुर के मुख्यमंत्री कार्यकाल में उनके प्रधान सचिव रहे यशवंत सिन्हा ने कही है। बता दें कि यशवंत सिन्हा ने मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के कार्यकाल में दो साल तक प्रधान सचिव के रूप में काम किया। इन दो सालों में उनके साथ उनका कार्यकाल कैसा बीता, इन सारी बातों को उन्होंने समझाया है। साहेबगंज में नदियों झीलों का सर्वे, बत्तीस हजार पक्षियों की पहचान। झारखंड के साहेबगंज में पहली बार बड़े पैमाने पर पक्षियों का सर्वे किया गया है। जिले की चौंतीस नदियों और झीलों में किए गए सर्वे में बत्तीस हजार छः सौ छियासठ पक्षी मिले हैं। इसके लिए वनरक्षी इंद्रजीत कुमार दास के नेतृत्व में अलग अलग चार टीमों का गठन किया गया था। बता दें, पक्षी सर्वेक्षण के लिए बनी टीम ए ने सबसे अधिक उन्नीस हजार तीन सौ तेईस, टीम बी ने तेईस सौ उनतीस, टीम सी ने चौवन सौ चौरासी एवं टीम डी ने पचपन सौ तीन पक्षियों की गणना की है। अब उन पक्षियों का वर्गीकरण समेत अन्य प्रक्रिया पूरी की जा रही है। वन विभाग के स्तर से शीघ्र ही उनकी फाइनल रिपोर्ट तैयार की जाएगी। दरअसल यहाँ के डीएफओ मनीष तिवारी का प्रयास जिले की प्रमुख झीलों को वेटलैंड के रूप में केंद्र सरकार की वेबसाइट पर अधिसूचित कराने का है। इसके लिए उनके स्तर से यह पहल की जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.